Hrithik Roshan Ko Date Karna Girlfriend Saba Azad Ko Pada Bhari, अब इन मुश्किलों का कर रही हैं सामना। hrithik roshan और saba azad पिछले लगभग दो साल से एक दूसरे को डेट कर रहे हैं। hrithik को डेट करना सबा को भारी पड़ रहा है, उन्हें काम मिलना बंद हो गया था। करीब दो साल बाद उन्हें वॉइस ओवर आर्टिस्ट का काम मिला है। अब उन्होंने सोशल मीडिया पर अपना दर्द शेयर किया है। पहली बीवी सुजैन खान को तलाक देने के बाद दो बच्चों के पिता hrithik roshan की जिंदगी में saba azad की एंट्री हुई थी। इससे पहले सबा उतनी फेमस नहीं थी जितनी चर्चा hrithik के साथ रिलेशनशिप के बाद उनकी हुई। सबा ने अब बताया कि अमीर और सक्सेसफुल पार्टनर को डेट करने के कारण उनकी प्रोफेशनल लाइफ पर क्या असर पड़ रहा है। उनका दर्द सोशल मीडिया पर छलका है। hrithik roshan की गर्लफ्रेंड saba azad ने इंस्टाग्राम स्टेटस पर बताया कि वो कई साल से बतौर वॉइस ओवर आर्टिस्ट काम कर रही थी, लेकिन पिछले दो साल से उन्हें वॉइस ओवर का कोई काम नहीं मिला है, क्योंकि डायरेक्टर सोचते हैं कि वो किसी अमीर और सक्सेसफुल एक्टर को डेट कर रही हैं, इसलिए उन्हें काम की जरूरत नहीं है। हालांकि सबा ने रिकॉर्डिंग स्टूडियो से अपनी फोटो शेयर की और बताया कि वो अपनी पुरानी आदत में लौट चुकी हैं और दो साल बाद वॉइस ओवर रिकॉर्ड कर रही हैं। मालूम हो कि सबा और hrithik साल दो हज़ार बाईस से एक दूसरे को डेट कर रहे हैं। वो लिखती हैं, क्या हम अभी भी अंधेरे में जी रहे हैं जहां ये मान लिया जाता है कि अगर एक औरत का पार्टनर सक्सेसफुल है तो उसे काम की या खाने की जरूरत नहीं है या फिर उसे रेंट या बिल नहीं भरना पड़ता है। ये दुखद रूप से लोगों की पिछड़ी सोच है। सबा एक्ट्रेस होने के साथ साथ म्यूजिशियन, वॉइस ओवर आर्टिस्ट और थिएटर डायरेक्टर भी हैं। उन्होंने दो हज़ार आठ में दिल कबड्डी मूवी से बॉलीवुड डेब्यू किया था। रिपोर्ट्स बताती हैं कि वो दो हज़ार बारह से दो हज़ार बीस तक इमाद शाह संग लिव इन रिलेशनशिप में थी।